नमस्कार मैं हूँ अमित पालित और आप मुझे देख रहे हैं इंडिया टीवी डिजिटल पर वैसे तो देश के कई हिस्सों में और राज्यों में मौन्जून पहुंच चुका है लेकिन कुछ ऐसे भी राज्य है जहां पर गर्मी पढ़ रही है बहार निकलो तो तप्ती और जुलस्ती गर्मी और साथ ही कोरोना का डर ऐसे में घर के अंदर ही एर कंडिशनर आपको इस गर्मी से राहत देगा और साथ ही सेफ भी रखेगा लेकिन अगर आपका AC ही बिमार पढ़ जाए तो क्या होगा तो चलिए आपको समझाते हैं कि बहुती आसानी से घर पर ही आप अपने AC को कैसे क्लीन और हेल्दी रख सकते हैं रुकिए साथ ही अपने AC के बिलको कम कैसे कर सकते हैं इसकी भी टिप्स बता रहे हैं इस वीडियो को देखिए AC की बहतर इस्तमाल के लिए समय समय पर फिल्टर बदलते रहें सबसे ज़्यादा जरूरत है कि AC का फिल्टर बिलकुल साफ रहना चाहिए हर अफ़ते फिल्टर की जाली को निकाल कर डिटरजन से साफ करके सुखाएं AC के कॉयल वेपुरेटर को टूथ प्रश की मदद से साफ करना चाहिए इस पर ज्यादा जोर नहीं लगाना चाहिए वरना कॉयल खराब हो गई तो कंप्रेशर बेकार हो जाएगा अगर आप चाहते हैं कि AC से साफ अबा का संचालन हो तो समय समय पर AC के बाहर पड़ी धूल को हटाते रहें खास कर धूल भरी आंधियों के दिनों में AC के आसबास की धूल मिट्टी को भी साफ करते रहना चाहिए AC के डक्स को हमेशा साफ रखना चाहिए अगर आपका AC नियमत तोर पर दस घंटों से ज्यादा चलता है तो डक्स को समय समय पर क्लीन करते रहना चाहिए वरना डस जम कर ये खराब हो सकते हैं जिससे AC की शमता पर बुरा असर पड़ता है AC की गैस पर नज़र रखें ये AC को लंबे समय तक चलाने के लिए बेहत जरूरी है कई बार गैस का कम दबाव होने पर भी AC की कंप्रिसर को ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है अगर बहुत ज्यादा ज़रूत नहीं है तो कोशिश करें कि AC को 24 डिगरी से नीचे ना चलाएं ज्यादा गर्मी हो तो कुछ देर के लिए पावर्चिल मोट का इस्तिमाल करें अन्यथा AC को 24 से 25 डिगरी के बीच चला कर कमरे में एक पंखा चलाया जा सकता है इससे आपका AC कम बिजली खाएगा AC को कूल मोट की जगें आटोमेटिक मोट पर चलाना चाहिए इससे AC कमरे के स्तिती के अनुसार मोट और फैन को ऑपरेट करेगा इससे कमरा जरुर से ज्यादा ठंडा भी नहीं होगा और बिजली भी बचे की याद रहे इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर आप अपने AC की लाइफ और हेल्थ दोनों बेहतर कर सकते हैं तो आपने हमारे इस वीडियो से समझ लिया होगा और जान भी लिया होगा कि खर पर आसानी से AC को कैसे फिट रखें इसी तरह कि अगर इन्फॉर्मेटिव और जानकारी से भरे वीडियो आपको देखना है तो किसके साथ जुड़े रहेंगे इंडिया टिवी डिजिकल के साथ